कि अच्छाइब करता हूं कैसे हो, कैसे हो, कैसे आप लोगी प्यारी चल रही है? उम्मिर्ट करता हूँ, आप अपने घर पर बैट कर बड़ी मजे से खान ग्लोबलिस्टेडी के साथ अपने सपने को शाकार कर रहे होंगे तो प्यारों चलिए चलते हैं और बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की क्लास की शुरुवात करते हैं और प्यारों जिस दिन का कब से हम लोगों को इंतजार था लीजिए आज हमारा वो दिन भी आ गया और आपको बहुत बहुत बदाई हो कि खान ग्लोबल स्टेडी परिवार आपकी लिए आपकी राजस्थान की कॉंपेटिशन एक्जाम के लिए आज पहला दिन और पहला दिन से हम लोग हमारी क्लास का स्री गनेश कर रहे हैं कौन-कौन क्लास के अंदर आ चुका है अटनेंस दिखा दीजे थोड़े से कमेंट्स जूम कर देने इनको और थोड़े सबसे फर्स्ट कमेंट्स निशा सर्मा, जै किशान, लवकिश मीना, सीमा, केलाश, सोनू, राहुल जांगेड, रामकिशन मीना, दिपिका, केजेस गूजर, गजंदर, शाम सैनी, सबका खुब-खुब स्वागत, खुब-खुब अभिनन्दन प्यारों, जिस दिन का आप वे सबरी से इंतजार करते, सर हमारी सीटी की क्लास कब से स्टार्ट होगी, कब से स्टार्ट होगी, कब से स्टार्ट होगी, सर कब से स्टार्ट होगी, तो लोग आज हो गई, भटनेट से प्रणाम, नोड़ा से आपको आशिरवाद, है ना, सा आज तो 17 गी राजस्तान यहां पर दिख रहा है सारे राजस्तान वाले अपने अपने जिल्ले का प्रतिनी दित्वों करते हैं यहां पर पहुंचे हैं और प्यारों पूरे खान Global Study परिवार की तरब से मैं आप लोगों को भरुसा देलाता हूं प्रामिस दिलाता हूं कि बड़े अच्छे से बड़े मजे से और बहुत ही सुईधा के साथ आप पूरा अपना सले बस पढ़ोगे पीडिएप भी आप लोगों को मिलेगी और पीडिएप के सासत में आपको इसको रिकोर्डिंग लाइव कॉलिटी स्पीड सारी की सारी आप अपने हिसाब से कर सकते हो देख सकते हो और पढ़ सकते हो पीपाड बैनर से प्रणाफ अभी शेक सर्मा खुब खुश रहो मोज करो उस्मान मुहमद गुड मॉर्णिंग उस्मान जी कैसे हो कैसे हो दोसा से नमस्ते मालो की नमस्ते कैसे हो तो अब आप लोग क्लास को स्टार्ड करते हैं और प्यारो आपके साथ में मैंने सले बस डिश्कुशन कर लिया था मैं राधस्तान हिस्ट्री स्टार्ड कर रहा हू और राजस्तान का इथियास में स्टार्ट करूँ तो प्यारा आप लोगों को राजस्तान की इथियास के अंदर सबसे पहले क्या पढ़ना है हम लोग राजस्तान की इथियास के बारे में बात करें तो राजस्तान की इथियास के अंदर रादस्थान की प्राचिन सभ्यताओं से हम लोग हमारी क्लास को स्टार्टा करेंगे और रादस्थान की प्राचिन सभ्यताओं कौन-कौन सी पढ़नी है और वैंसे तो रादस्थान के अंदर कई सारी सभ्यताओं मिल रही है लेकिन आपको सिर्फ और सिर्फ इन चार सब्विताओं को पढ़ना है चार सब्विताओं के बारे में बात करनी है सर वो चार सब्विता कौन कौन सी है तो चार पास सब्विताओं के बारे में हम लोग बात करें तो काली बंगा, गनिश्वर, आहाड और बहराट ये जो 5-4-5 सभ्यता है इन सभ्यताओं के बारे में आप लोगों को चर्चा करनी है इनके अलावा और जितनी भी दूसरी सभ्यता है आप लोगों को ना तो जानना है ना पढ़ना है ना उनको आपको दिखना है अब इन 4 करेंगे तो सबसे पहले में आप लोगों को बताते तो ये जो सभ्यताओं की सुरुवात हो रही है वो सभ्यताओं की सुरुवात कैसे हो रही है प्यारा हम लोग इथियास को बाढ़ देते हैं तीन भागों को बाढ़ते हैं तो इथियास की तीन भागों को बाढ़ते हैं लोगों को मिलता सबसे पहले जिसको हम बोलता है आद एथिहासिक काल यह सबसे पहले आजयता है हमारे पास में आध एथिहासिक काल और इसके बाद हम लोग देखें तो आता हमारे पास में एथिहासिकाल हिस्टोरिकल एज इनको क्या क्या कहा जाता है इन तीनों के नाम दिख लो सबसे पहले पूरा एथिहासिकाल इसको कहा जाता है प्री हिस्टोरिकल एज आज एथिहासिकाल इसको कहा जाता है पर्स्ट चोजस तो है, यह सबसे बैस्ट और आपको लगे कि नहीं, साथ-साथ में हम तो पड़ेंगे, तो बाद में आपको पीडियुप मिल जाती है, तो पीडियुप से भी आप नॉट्स बना लेना, और सबसे बैस्ट तो यह साथ-साथ बताओ, क्योंकि कई वार हम पाशान काल, पाशान काल, इस पाशान काल के अंदर क्या जानकरी मिलती है, इसके अंदर पूरी तरह से लिखित जानकरी का अभाव है, इसके अंदर क्या है, इसके अंदर हमको लिखित जानकरी का मिल रहा है अभाव, अब इसी पाशान काल को हम लोग तीन भागों के पूरा पाशान काल कौन सा काल आ जाएगा पूरा पाशान काल उसके बाद में आता है मध्य पाशान काल मध्य पाशान काल और मध्य पाशान के बाद में आ जाता है आपके नव पाशान काल नव पाशान काल आप यहां पर क्या क्या हो रहा है देखो थोड़ा सा आपको आपक मुलते के लिक्तिं में रहुं से छूटे थे तो खेलते थे गाड़ी चलाएं बाज़ाइं और घ्रागे और चलाएं याथ मानलो कोई पथर का टुकड़ा है और वह पत्थर का टुकड़ा इस आकार के इनदर है तो आज की तरव फीर प्राइल्ज बुलते हो तो कुछ होते नहीं थे, हमारे पास में तो भई इसी तरह के खिलोने होते थे, अब हमने उस पत्थर के टुगड़ी को क्या किया, इसको हमने कार बना लिए, और कार बना कर मुह से यावाज नकाली है, ड्रन-ड्रन-ड्रन करते हैं, हम गाड़ी चलाते थे, थोड और बड़े होए, और थोड़े और बड़े होए, अमने का यार, पत्थर वाला अच्छा नहीं लग रहा है, आप तो तालाब में जाएंगे, और तालाब में जाकर मिटी लाएंगे, और मिटी से खिलोने बना कर हम लोग खिलना शुरू करेंगे, तो यही जो मैं आपको त पत्थर को पकड़ने में दूइदा हो रही है, तो हमने पत्थर को तोड़ा, और अपने अनुरूप उस पत्थर को बनाए, वो हो जाएगा मद्धि पार्शानकाल, और फिर उसके बाद जो आ रहा है, नव पार्शानकाल, उसमें हम लोगोंने मिटी के बरतन बनाने प्रा जगा पर इस्ते रूप से निवास भी प्रारंब कर दिया, और इस्ते रूप से निवास प्रारंब किया, तो यहीं पर जन्म हो रहा है किसका सभ्यताओं का, यहीं पर किसका जन्म होगा, यहीं पर जन्म होगा सभ्यताओं का नव पार्शानकाल के अंदर, इस आध्यातिय सी काल के अंदर हम बात करें तो यहां हम लोगों को लिखी जानकारी मिलती तो है यह हो जाएगा आद्यातेसिकल प्रोटो हिस्टोरिकल एज और यहां जो जानकरी प्राप्त होगी वो जानकरी किस रूप में होगी तो यहां पर हमको जानकरी प्राप्त होगी लिखित रूप में जानकरी किस रूप में प्राप्त होगी हम काली बंगा सभ्वेता लेकिन उससे पहले एक शांद को जानना जरूरी है यह सभ्वेता क्या होता है और जल्दि से कमेंट्स करके बताओगे सभ्वेता किसको का जाता सभ्वेता का मिनिंग क्या होता है सर पशुपरिसर में सेलिबस टॉपिक नहीं दिये हुए है अब शेक पशुपरिसर के अंदर तो बस सीधा दे दिया राजस्तान का इत्यास अब राजस्तान के इत्यास दे दिया या राजस्तान का प्राचिन इत्यास दे दिया जीवन जीने का तरीका रामकिश्मिना बहुत बड़ी मेज़िए की बहुत बढ़े एक दम सगांड पौई संबिता का मतलब होता है तौर तरीकता का मतLब क्या होगा सबिता का मतलब होता है तौर तरीका अब आप लोगों ने देखा और कि वह कि कपड़े ने प coercखा x ऐसे निर्वस्त्र घूम रहा है ना उसको सर्दी बरसात गर्मी कोई कुछी प्रकार का फरक नहीं पड़ रहा है एक तरह से बिलकुल बिलकुल जिन्दकी जी रहा है किसकी तरह जानवरों की तरह तो उसको तोर तरीका नहीं है तो धीरे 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 जब उसको तौर तरीकि आए, तो तोर तरीका है, अब उसको समझ में आया, कि यार, मुझे इस तरह से žीवन जीना ची, उसने कपड़े पहनने सुरू किए, उससे पहले उसने पेड़ पोदों की पतिओं को, पेड़ पोदों की खाल को, मरेवे जानवरों की चमडे को अपने शरी पे डालना शुरू किया फिर लगा यार कपड़ी बना ले खेटी की, कपास की, कपास की खेटी से धागा बनाया, धागे से कपड़ा बनाया फिर उसके बाद, उसने का यार अब एक जगा से दूज़ जगा घूम रहे हैं कहीं एक जगा रहना तो सिख हैं तो उसने रहना भी सिखा, पहले कुटों की तरह जानवरों की तरह जमीन के अंदर बिल बनाए फिर घास्पस की जोपड़ी बनाए फिर उसने इट पत्फरों से पके मकान बनाने भी सिख लिए तो यहां हम लोग बात करते हैं सब्वेता यानी की तौर तरीका अब सब्वेता यानी तौर तरीका तो हमारे राजस्थान के अंदर ये प्राचीन कालिंग तौर तरीके कहां कांपर मिल रहे हैं तो प्यारों जो हम लोगों को सलेबस के अंदर दी गई है तो हम लोग सबसे पहले चर्चा कर लेंगे इसी टौपिक के बारे में काली बंगा से आओ काली बंगा से यात्रा को प्राड़ंबर करते हैं और मैं यहाँ पर heading लगा रहा हूँ काली बंगा सब्भेता heading लगा रहा हूँ यहाँ पर काली बंगा सब्भेता इससे क्या-क्या प्रश्न पूछा जा सकता है सबसे पहले प्रश्न पूछा जाता है यह काली बंगा कहां पर इस्तित है ये काली बंगा है कहाँ पर इसकी location कहाँ पर है तो काली बंगा की इस्तति देखो पहले पहला प्रशन तो पूछा जाता आप लोगों से यही ताओं देखो कई सारे उलट फेर भी हुए राधस्तान के इतियास के अंदर और राधस्तान के इतियास के अंदर जो उलट फेर हुए उन उलट फेर के अंदर नमबर एक जो बैराट कभी हम लोग जैपूर के अंदर पढ़ा करते थे अब हम जैपूर के अंदर नहीं पढ़ेंगे अब जैपूर की प्रिश्ण और पूछा जाता है काली बंगा किस नदी के किनारे है नदी कौन सी होगी तो यहां पर नदी का नाम भी हम लोग को कोई है क्या हनवानगडवाला हाथ खड़े करना हनवानगडवाला है या नहीं है चलो क्योंकि अभी भटनेर से कोई प्रणाम कर रहा था और भटनेर ही हनवानगड़ है भटनेर ही क्या है सोनू है ठीक है सोनू हाँ अभिशिक बिल्कुल हो जाएगा बिल्कुल हो जाएगा आर्ट एंड कल्चर भी हो जाएगा और रास्तान हिस्टरी भी हो जाएगा ठीक है रास्तान जी की पूरा कम्लिट हो जाएगा संदे आराम से रहो आप अब नदी की बात करें तो नदी कौन से हो जाएगी तो नदी यहाँ पर आ जाएगी गगर नदी नदी कौन से हो गई? तो नदी यहाँ पर आ रही है गगर नदी अब त्यारों आपको गगर नदी के अन्य नाम भी पूछे जा सकते हैं इस गगर नदी को और क्या क्या कहा जाता है तो गगर नदी के नामों के बारें बात करें एक तो देखो जादा पानी नहीं आता है इसके अंदर है ना सुखी रहती है अक्सर मौस मी नदी है तो हम इसको मरत नदी भी कहते हैं इसको क्या कहा जा सकता है इसको मरत नदी भी कहा जा सकता है फिर हम लोग मरत नदी के बारे बात की फिर हम लोग बात करें second number पे अंजली माली अंजली तुम पूरान इस्ट्ट लग रही हो मुझे यह नाम याद आ रहा है अंजली राज समन से है ना, बिल्कुल मरत नदी के अलावा इसका हम लोगों को वेदो के अंबर नाम क्या मिलता है इसको कहा जाता है दुरस्दती नदी इसकी बात 30 number पे हम लोग बात करें तो 30 number पे हमको उसका क्या नाम मिलेगा तो इसी को कहा जाता है सरस्वती नदी इसी को क्या कहा जाता है इसको कहा जाता है सरस्वती नदी प्यारों बरसात के समय कई वार इसके अंदर बहुत ज़्यादा बाढ़ आ जाती है और बरसात के समय जब इसके अंदर बहुत ज़्यादा बाढ़ आ जाती है तो इस वज़े से इसको कहा जाता है नट नदी नटा नदी और ये नदी जब आगे पाकिस्तान के अंदर प्रविश्च कर जाती है तो पाकिस्तान के अंदर प्रविश्च करने के बाद इस नदी को क्या का जाता है इसको का जाता है हकरा नदी इसको क्या का जाएगा इसको का जाएगा हकरा नदी में तो आज मोडा हो गया तो मोडा हो गया न तो ऐसा कुट़ाई हो जेगी यहां पे मोडा मत आया करो बेगाई आया करो वरना सीट मिलेगी एक दम पीछे पीछे ठीके का लिओं मोडा फूर्टोला उनली ux तो म्रत नदी, द्रस्तती नदी, सरस्ती नदी, नत नदी और हकर नदी यह तो वोगे सारे के सारे प्यारों इसके नाम अब इसका जो अगला प्रश्न बनेगा, वो अगला प्रश्न बनेगा ये काली बंगा कि भासा का शब्द है ये शब्द इस भाषा का एक तो ये प्रश्ण बन जाता है दूसरा प्रश्ण बनता है इस काली बंगा का जो शाब्दिक अर्थ है वो शाब्दिक अर्थ क्या होगा इस सब्द का मिनिंग क्या होगा तो सबसे पहले देखो ये कौन सी भाषा का शब्द है तो प्यारों भासा के बारे बात करें तो हमको मिलती है ये सिंदी भाषा का शब्द है वाहन से भाषा का शब्द हो जाएगा ये हो जाएगा सिंदी भाषा का सिंदी भाषा का ये सब्द है ठीके सिंदी भाषा के अलाव हम लोग बात करें हाँ very good, बहुत बढ़िया, कालि चूडिया, गोरियेक कल्एया, पिन दु तुझे अब हरियर ही नहीं, यहाँपर आ जाएगा कालि कालि चूडिया, देखो, कालि बंघ बंघ चूडि, तो कालि चूडिया, इसका शाब्धिक अर्थ क्या हो जाएगा इसका शाब्दी कर्थ हो जाएगा यहाँ पर काली चूडिया काली चूडिया, very good शिंदी भार्षा का है, प्यारों ये आर्पीसी के दोरा पूछा गया प्रशन है और आर्पीस ने पूछा कि इस काली भंगा अब प्यारों अगला प्रशन इसमें से क्या बनेगा अगला प्रशन बनता है, अगला प्रशन आता है काली भंगा के बारे में जो सबसे पहले जानकारी है, वो काली भंगा के बारे में सरव प्रथम जानकारी देने वाला कौन था काली भंगा के बारे में सरव प्रथम जानकारी सरव प्रथम जानकारी और काली भंगा के बारे में सबसे पहले जानकारी किसके द्वारा दी गई कौन सबसे पहले जानकरी हाँ पर आपके देने के लिए आ रहा है सबसे पहले जानकरी कौन देखा अब आपसे पूछा जा रहा प्रशने यह यह प्रसिदा प्रशने यह पूछा काली बंगा के बारे में सवरप्रतम जानकरी किसने दिदी चार option आप लोगों को दिदी जाते हैं और चार option दिदी जाते हैं जैसी गलती हर सेन ने की है वैसी गलती अक्सर आप लोग भी कर दोगे और आप क्या बोलोगे अमला नंद घोष ने क्योंकि सर सबसे पहले 1951 और 52 के अंदर इसकी खोज कौन कर रहा है अमला नंद घोष कर रहा है इसलिए हाँ तो अमला नंद घोष का नाम देंगे नहीं प्यारो यही गलती नहीं करनी मीनाक्षी गुजर बहुत बढ़िया बिल्कुल सही जबाबा दिया है तो सबसे पहले जो जान करिये वो सबसे पहले जान कर किसने दिये वो दिये LP Tessitory ने किसने दिये? LP Tessitory ने दी LP Tessitory ने दी कौन था सरी LP Tessitory तो LP Tessitory के बारे भार करें तो ये इटली का विद्वान है ये कहां का है? ये इटली का एक विद्वान था हिस्ट्री के बारे में जानकार था इतली का ये विद्वाना था महराजा गंगा सिंग के दरबार के अंदर आया था बीका नेर के अंदर का आया था महराजा गंगा सिंग के दरबार के अंदर आया था बीका नेर का जो राजा थे बीका नेर बीका नेर शाशक और बिकानिर्शाशा का नाम क्या है, महराजा गंगा सिंग जी, महराजा गंगा सिंग के दरबार में ये आया था, महराजा गंगा सिंग के दरबार के अंदर ये आया, ओके जी, ठीक है अविश्रीक सर्मा इसमें सभी टॉपिक के फॉल्टर नहीं बनेगे इसमें अप्लिकेशन के अंदर क्या होगा आप दिखोगे जैसे मेरा नाम आया तो आपको लिखाव आ गया रास्तान हिस्ट्री बाई बलवीर सर अब जैसे उसके अंदर आप जाओगे तो उसके अंदर आपको मिल जाएगा काली बंगा, सब्वेता, बैराट की सब्वेता वो अलग-अलग पूरा पूरा क्लास है मिल जाएगी बिलकुल नाम लिखी भी उसी क्लास के नीचे उस क्लास की PDF और फिर जब हम प्रिंट नॉट्स भी देंगे आपको चिंता मत प्रिंट नॉट्स भी आपको अवलेबल करवा जाएगे तो प्रिंटेबल जो नॉट्स होंगे वो प्रिंटेबल नॉट्स भी आपको उसी क्लास के नीचे उसी class के नीचे notes और उसी class के नीचे आपको PDF मिल जाएगी दौनों चीज आपको वहीं साथ साथ में मिल जाएगी हैना अच्छी बात तो notes के भी भटकना ने पड़ेगा अपने class open की उसी class के नीचे उस class के PDF भी पिन हुई भी है और उसी class के नीचे उस class के नौट्स भी पिन हुए है दौनों आपको उसी class के नीचे मिल जाएगे ठीके दौनों चीज में मिलेंगे अलग-अलग folder teacher wise folder बनेंगे teacher के इसाब से अलग-अलग folder आपको मिल जाएगे बलवीर सर का ये अमीर सर का ये, जेतंदर सोनी सर का ये सबका अलग-अलग अपना folder मिलेगा science का ये, reasoning का ये, सबका अलग-अलग folder मिलेगा और उसके अंदर उनकी class के बिलकुल नाम लिखे मिलेंगे, ये वो class लेट के इसाब से आपको इतना बड़िया features मिलेगा ना मैंना आपको भरोसा दिलाया ना आप निश्रित रो, आप गारेंटी के साथ मिलेगा आपको दुनिया की जो application उनसे सबसे easy सबसे सरल और सबसे बड़िया ये ही मिलेगा ठीक है? सोनो, एक तो खाना पका-पकाया मिलता है और एक खाना बना के खायदونों के अंदर अंतर होता न तो पका-पका इतना स्वाधिस्ट नहीं होता जितना खाना बना के खाने में स्वाध आता है एक पापा की कमई और एक खुद की कमई फरक है के नहीं है? तो आब नोड तो हमदे देगे लेकिन वो मज़ा नहीं आएगा जो मज़ा आप अपने नौट्स हाथों से बनाओगे तो खुद के नौट्स से आप बहुत एजी और बहुत अच्छे से पढ़े करऊगे तो खुद बनाओ नौट्स लेकिन प्यारों जो असली प्रशन आता है वो प्रशन आता है काली बंगा की खोज किसके द्वारा की जा रही है कौन कह रहा है काली बंगा इस हडपा सब्वेता के एक भाग था ये भी हडपा सब्वेता के साथ में आ रहा है तो काली बंगा की जो खोज हो रही है वो काली बंगा की खोज हो रही है 1951 बावन के अंदर कब हो रही है 1951 बावन के अंदर और खोज करने वाला व्यक्ति कौन है तो खोज करने वाले व्यक्ति का नाम मिलता हम लोगों को अमलानन्द घोश किसका नाम मिलेगा यहां पर नाम मिल जाता है हम लोगों को अमलनन्द घोष का नाम मिलेगा अमलनन्द घोष जी इसकी क्या कर रहे है खोज कर रहे है ठीक है अमलनन्द घोष तो खोज खुज आके बैट गए अब इसकी खुदई का काम किसके द्वरा किया जाएगा तो काली बंगा का उत्खनन अगला प्रश्न क्या आएगा अगला प्रश्न मारे पास में आता है कि काली बंगा का जो उत्खननन का काम हुआ है वो काली बंगा का उत्खननन यानि खुदई वो काली बंगा का उत्खनन का कारी कौन कर रहा है काली बंगा की खुदे का कामा कौन कर रहा है तो काली बंगा की उत्खनन के अंदर याद रखना उत्खनन के अंदर दो गट्यों के नाम आएंगे और दो गट्यों के नाम किसके आएंगे एक तो नाम आएगा बनवारी लाल का याना बीबी लाल और एक आता है बाल कृष्ण थापर जिसको मीके थापर बोलता है तो नमबर एक यहाँ पर आजाएगा आपके पास में बनवारी लाल और दूसरा कौन आएगा दूसरा आज जाएगा आपके यहाँ पर बाल क्रश्न थापर बिबी लाल और बिके थापर अब इसका समय भी आपको याद रखना और इसके समय के बारें बात करें इसका समय मिलता हम लोगों को 1961 से लेकर 1979 तक है ना सर बताये ना खांसर भी आएंगे सब आएंगे आपके खांसर रेगूलर क्लास तो नहीं लेंगे लेकिन तुमको बीच बीच के अंदर कभी तुमसे हैं मिलने के लिए जरूर जरूर आएंगे ठीके हाई अलो करने के लिए तुमारे यहाँ पर बीच के अंदर उपस्तित हो जाएंगे अब याओ एक प्रश्ण और बनता है और प्रश्ण बनता है इस काली बंगा को और किस नाम से जाना जाता है इस काली बंगा का अन्य जो नाम है वो काली बंगा को और क्या क्या कहा जाता है अभी आपने काली चूड़ियां बता है वो मत बता नहीं इसलिए मैं काली बता देता हूँ कोई काली चूड़ियां पर नहीं बता है तो इसका मतलब क्या इसको क्या कहा जाता है तो काली बंगा को कहा जाता है दीन हीन की बस्ती दीन हिन की बस्ती यहां हम कहें तो सर इसका मतलब क्या होगा इसका मतलब होता है इसको का गया है यह कैस की बस्ती है यह गरिबों की बस्ती है क्यों सर क्या देख लिया यहां पर कि इसको गरिबों की बस्ती कह दिया इसको गरिबों की बस्ती क्यों का गया है कारण क्या है जैकिशन ही तुम्हारा प्यार है तुम्हारा प्यार है तुम्हारा प्यार है सर जी कंप्लीट फीडियोप के साथ दे दीजीगा जो हुप्म मेरे आका अब मेरा ये प्राण ले लो तुम सारे सारे मैंने तुमको क्या का तुमको बहुत अच्छे से मिलेगा सब कुछ मिलेगा तुम चिंता मत करो तुम मुझे मेरे कैम मेरे पर भरोसा है विश्वास है तो आप कुछ दिन देखे देखो और कुछ दिन समय कर देखे देखो कि न तो आपको खुद को पता चाहेगा सरवास तो मैं आप साही कह रहते हैं ना शबता एक टेस्ट टॉपिक खत्म होने की बाद उसका टेस्ट लेंगे हिमानसु इसके लिए थोड़ा टाइम लगेगा है आपका इंग्लिश मीडियम एक है हिमानसु देखो इंग्लिश मीडियम के तुलिए में अभी आपको हत्वात तो नहीं कह सकता लेकिन हिंदी के क्यों कहा जाता है उसकी पीछी के कारण की बारें बात करें तो दिन हिंकी बस्ती इसलीक हा जाता है क्योंकि यहाँ पर जो घरों का निर्मान है दाओ देखो विचारों के पास मैं, पैसे ही नहीं थे कि पक्की इंटों से घर बना सके, और पक्की इंटों से घर बना सके, तो इनको कह दिये, यह क्या है, यह तो विचारे गरीब लोग है, है ना, सराब बड़े पड़ाते हो, लेकिन साथ में पटवारी की तहरी हो जाए, अरे पटवारी कीन, आरेस कीन, एलडीसी कीन, कॉंस्टेबल कीन, मास्टर कीन, सब की हो जाएगी, तुम चिंता मत करो, तो घरों का अंद्रिमान किसे हो रहा है, घरों का अंद्रिमान हो रहा कच्ची इंटों से, लोग घर का मौरत तो हम लोगों ने कर दिया, अब घर बनाने क एका मुद्रा प्राप्त हुई मुद्रा का मतलब क्या होगा सिक्का होगा मोहर नहीं होगा सिक्का प्राप्त होता है और काली बंगा से जो सिक्का प्राप्त होता है उस सिक्के के दो पहलो होते है काली बंगा की होते हैं कि और भी सब जगह के होता है, दो पहलों कौन कोह से होते हैं, एक तो होता है head, और एक होता है tell, यानि सिक्य का एक तरफा भाग, सिक्य के एक तरफ, एक का तरफ, और दूसरा हो जाएगा सिक्य के दूसरी तरफ, सिक्य के दूसरी तरफ, एक तरफ क्या मिल रहा है और दूसरी क्या मिल रहा है ये थोड़ा सा हम लोगों को जानना जरूरी रह जाएगा, तो सिक्के के एक तरफ हम बात करें, तो यहां तो हम लोगों को मिलता है मात्र देवी का चित्र, सुनना मेरी बात को एक तरफ तो क्या मिल रहा है एक तरफ हम लोगों को मिल रहा है मातर देवी का चित्र और दूस तरफ हम लोगों को मिल रहा है बाग या हम लोग कहें तो व्याग्र का चित्र इसका चित्र बाग या व्याग्र का चित्र हम लोगों को मिल रहा है अब आपके परिक्षा के अंदर प्रशन आ जाता है और पर काली बंगा मात्र देवी की मूरती नहीं मिलती है अब कोई बिद्वार उठकर खड़ा हो गा से इस चर्चा चली थी मेरी इस प्रश्ण पे मैंने कहा मिम्द मैंसे मात्र देवी की मूर्ती कहां से प्राप्त नहीं होती है तो मात्र देवी की मूर्ती सिंदु सब्वेता का केवल एक ही इस्तान है जहां से प्राप्त नहीं है बगत्त कि.. किसके माध्यम से ? चित्र के माध्यम से तो इसको मैं नौट लगा कर लिख रहा हूँ याद रखना ओ यहाँ पे लगा जा रहा है नौट और नौट लगा कर लिख रहा हैं%, इसको याद रख लेना काली बगत्ता में सिंदु सभ्यता के के इस्तलों में काली बंगा से मातर देवी की मातर देवी की मूर्ती नहीं मिलती है मूर्ती नहीं मिलती है मात्र दिवी की कोई मूर्ति हम लोगों को यहां से नहीं मिलती है मात्र दिवी का केवल और केवल क्या है हमको चित्र मिला है केवल और केवल क्या है चित्र हम लोगों को यहां से प्राप्त हो रहा है चित्र के बारे में हम लोगों को जानकरी प्राप्त हो रही है पालन की जानकरी मिलती है उट के पालन की जानकरी हम लोगों को यहां से मिलती है उट का पालन यहां पर किया जा रहा था उट को यह लोग पालते थे अब रादिस्थान का जाज है और रादिस्थान का जाज यहां पर नहीं पाला जाएगा तो कहां पर बुल अरे बुल नहीं बुल नहीं बुल तो सब जगा पर मिल रहा है सुन्दिल कुमार यह जो बुल है न बुल क्या होगा बुल तो हम लोगों को सब जगा पर मिल रहा है एक पिछे रहे क्या है मुझे लग रहा हाज मुझे पढ़ाना नहीं चीए था मुझे आज आगे हम लोग यहीं बताना चीए हैं था हम क्या क्या करेंगे आगे हम लोग क्या क्या करने वाले हैं वही आपको पूरी जान कर देने चाहिए थी तो देखो आपको PYQ भी मिलेंगे MCQs भी मिलेंगे पेपर जो आगे करवा है वो भी मिलेगा और वो YouTube भी मिलेगा यहां पर भी मिलेगा PYQ दौनों जगा पर करवाएंगे कुछ sample तो आप में देखा होगा Sir बता दो पहले चलो बता देते हम लोगों क्या रणीती रहने वाली है जैसे मैं बताओ मैंने आप लोगों को topic करवा दिया अब जैसी topic मेरा खत्म होता है पहले मेरे topic क्या कर दिया पूरा का पूरा पढ़ा दिया अब मेरा topic हो रहा है स्तमाप्द तो topic के बाद topic के बाद हम लोग क्या करेंगे topic वाइस ले लेंगे हम लोग test तो topic में लोग छोटे होंगे तो दो-दो topic को साथ में करके लेंगे कोई बड़े होंगे तो topic के बीच-बीच में हम लोग क्या करेंगे टेस्ट लेंगे, टॉपिक के बीच-बीच में हम लोग क्या करेंगे टेस्ट लेंगे, बढ़े होंगे तो टॉपिक के बीच में टेस्ट लेंगे और छोटे होंगे, तो हम लोग दो-दो को साथ मिलेंगे टेस्ट होगा, साथे साथ आपको जो इसकी PDF है वो आपको PDF मिलेगी और साथ इसाथ आपको जो Nauts है, वो Nauts भी आप लोगों को मिलेंगे लिखे वे Printable Nauts भी आप लोगों को मिल जाएंगे और कई चाहिजे घणा के और चाहिजे बोलो ना, और आपके जो टेस्ट होगा, वो टेस्ट आपके वीकली भी हो सकता है, पंदरा दिन में हो सकता है महिने दिन के अदर हो, लेकिन हमारा टॉपिक पूरा होती है अम्ट्रेस्ट दिलेंगे है ना पर पूरा विश्वास नहीं है बेस्ट ही, अच्छा पूरा विश्वास नहीं है के है SSE first of all, exam be clear इससे हो जाएगा राधस्थान रिना, राधस्थान है यह अब तुम भई इतनी सारी तो पड़ा लिया जाएगा आपको पड़ा ने एक बार टेस्ट ले जाएगा, पिड़ी भी मिल जाएगी और नॉट्स भी आपको मिल जाएगे ठीक, यह सारे मिल जाएगे चिंता मत करो तो ओट के पालने की जान करें हम लोगों को यहां से मिल रही है, अब ओट के पालने की अलावा हम लोग बात करें, तो प्यारों हम लोग बात करें हम लोगों यहां पर नालिया मिल रही है और जो यहां से नालियां मिली है वो नालियां कैसे मिली है तो नालियां मिली हम लोगों को लकड़ी की नालिया कैसे नालिया मिली है लकड़ी की नालिया केवल और केवल यही से लकड़ी की नालिया आप तो होती है आप तो होती है सर लकडी की नाली कैसे बनीती तो क्या कर दिया था पेड़ का जो तना था यहाँ पर क्या किया जा रहा है यहाँ पर पेड़ का जो तना था उस पेड़ की तने को क्या कर दिया पेड़ की तने को कर दिया खोकला और पेड़ की तने को खोकला करके इसको किस रूप में उप्योग में लिया जा रहा है तो पेड़ के तने को खोगला करके इसको काम में लिया जा रहा है किस रूप में इसको बना दिया है नाली के रूप में नाली के रूप में आप मेरी बात को और सुनना अब यह जो नाली है इस नाली का उप्योग किस रुप में हो रहा है तो इस नाली का उप्योग किया जा रहा है जो वर्षा जल था वो छत से छत से वर्षा जल वर्षा जल की निकासी के लिए निकासी हेतू इसका उप्योग किया जा रहा है इसको काम में लिया जा रहा है शक्से बरसात का जो पानी आ रहा है उच्छे क्या क्या जा रहा है बरसात का पानी यहाँ पर निकालने का काम हो रहा है तो इसको भी यहाँ पर क्या क्या रूप में यहाँ पर काम में लिया जा रहा है फिर प्यारों हम लोग काली बंगा के बारे में और बात करें तो काली बंगा से हम लोगों को और क्या-क्या जानकारी मिल रही है एक हम लोग बात करें मकान का निर्मान किसे हुआ है तो मकान का निर्माण यहाँ पर हम लोगों ने फर्स्ट लाइन में पढ़ लिया था मकान का निर्माण हो रहा है यहाँ पर कच्ची इटों से किसे हो रहा है पक्की इट यहाँ पर नहीं मिली है केवल और केवल यहाँ से मिल रही हम लोगों को कच्ची इट कच्ची इटों से अब आपको एक चीज और पूछ ली जाती है और क्या पूछा जाता है आपसे पूछा जाता है इन इटों का आकार क्या है यहां से जो इटे मिली है उन इटों का आकार क्या है इटों का आकार देख लेना इटों का आकार क्या मिलता है तो इटो के आकार के भारें भात करें, इटो का आकार मिलता है, चार अनुपात, तीन अनुपात, दो, चार अनुपात, तीन अनुपात, दो का मतलब क्या है, ये तो चार क्या है, ये तो हो जाएगी इसकी लंबई, तीन हो जाएगी इसकी चोड़ाई, और दो हो जाएगी इ जैसे मान लिया जाए कोई 18 cm है तो उस 8 की चोड़े कितनी होगी 15 cm और उसकी उंचे कितनी होगी तो उसकी उंचे हो जाएगी 7.5,5 cm कितनी हो जाएगी 6.5 मिटर ठीके साड़े सांट मीटर उसकी चोड़ाई हो जाएगी ठीके अब 8 के हम लोग 4 दाइग रहा है आप 4 भाग देखते हैं ये वाले भाग तो ये तो 30 क्या हो गई इसकी लंबाई 15 हो गई इसकी चोड़ाई और साड़े सांथ हो गई इसकी ये उंचे याद रखना प्रिंगा बेटा आप अपने फोन को थोड़ा ऐसे तीरचा करो ऐसे करके रखो फोन को ऐसे मत रखो ऐसे रखो कि तो आपको बड़े दिख जाएगे थोड़े बड़े दिख जाएगे ठीके हाँ अब हम आगे बढ़ें तो ये तो होगे इटो का आकार अब इटो के आकार के बाद हम बात करें तो घरों के दर्वाजे जो थे वो घरों के दर्वाजे कहाँ पर खुल रहेते वो घरों के दर्वाजे मुख्य गेट की मुख्य सड़क की तरफ नहीं खुल देते तो घरों के दर्वाजे पीछे की और खुल रहे हैं यहाँ पर घरो के दरवाजी खुल रहे हैं यहाँ पर पीछे की और पीछो की और मुखी सड़क की तरफ यहाँ पर हमको घरो के दरवाजी नहीं मिल रहे हैं लोथल से घरो के दरवाजी जो थे वो लोठल से गरों के दरवाजे का मिल रहे हैं वो हम लोगों को मुखी सड़ की तरफ मिल रहे हैं और काली बंगा से क्या मिल रहा है और काली बंगा से कौन को सीजे प्राप्त हो रही है तो हम लोगों को यहां से एक मिल रहा है जूतेवे खेत जूतेवे खेत के शाक्षे यहां से प्राप्त हुए हैं सर जुतेवे खेत के शाक्षे कैसे प्राप्त हुए हैं यह यहां का most most and most important प्रश्ण है यह बहुत ज्यादा पूछा गया प्रश्ण है अब जूतावा जो खेत था वो जूतावा खेत हमको मिलता दो प्रकार से कैसे दो प्रकार से? यह एक यह खिसनी पड़े गए कि तीन खिसते यह सुझता मैं साफ कर रहा हूँ यह देखो इसी विश्वास को हम लोगों को कायम रखना है और इसी विश्वास को कायम रखने के लिए हम दिन रात लगे हैं आप लोगों के लिए और मैं आपको प्रामिस देता हूँ यहां से कि आपका कभी भी यह जो विश्वास इस विश्वास को तूटने नहीं देंगे यह आपका निरंतर विश्वास जो है, वो काईम रहेगा, इसी प्रकार से आपका विश्वास बना रहेगा अब मेरी बात को सुनो, यहाँ जो जूतेवे खेत हैं, वो जूतेवे खेत कैसे थे, दो प्रकार से जूतेवे थे यानि ये दोहरे जूतेवे खेत मिल रहे हैं क्या जूतेवे खेत मिल रहे हैं यहां से हम लोगों को दोहरे जूतेवे दोहरे जूतेवे खेता प्राप्त हुए है प्राप्त हुए है यानि ये लोग एक ही समय में क्या कर रहे हैं दो फसलों को उगा रहे हैं एक ही समय में दो फसलों को उगाने का काम यहाँ पर किया जा रहा है तो एक ही समय में एक ही समय में समय में एक ही खेत से एक ही खेत से दो प्रकार की दो प्रकार की फसले प्राप्त की जाती है दो प्रकार की फसले प्राप्त की जाती थी एक ही समय में एक ही खेट से कितने प्रकार की फसले प्राप्त की जाती थी दो प्रकार की फसले प्राप्त की जाती थी तारो आप यहाँ पर जुतावा खेट मिला है और जुतावा खेट मिला तो खेट को जोता किस से टेक्टर बुल篇 ये माँ पर interpreting पूछा जाता है लेकिन हल कैसा बनाता लकडी का किसे रीट को मिलगा है कई बात हैं बूलते हैं लिखते हैं नहीं तो मैं हरियना वाले बात से वर बोल रहा हूं लिखने हैं आप नौट लगा के लिखते जाना साथ में बनावली हरियाना से हमको केवल और केवल एक हल का मोडल या खिलो ना मिला है लेकिन यहां से जो हल मिल रहा है वो हम लोगों को लकडी का हल मिल रहा है इसको याद रखना तो हम लोग बात करें काली बंगा से काली बंगा से लकडी की नाल्या भी मिली और लकडी का हल भी हम लोगों को मिल रहा है लकडी का हल हमको मिला है लकडी का हल मिला लकडी का हल मिला ये भी यादा रख लेना लकडी का हल हम लोगों को यहां से मिल रहा है ठीक है और हम लोग बात करें तो हम लोगों को एंसे जानकारी मिलती है कि यह जो सब्वेता नस्ट हुई थी वो सब्वेता नस्ट कैसे हुई थी सर नॉट्स पीडियोफ से बना या प्रिंट आउट से अंजली नॉट्स यहां से बनाओ यही से बनाओ साथ साथ में हाथ वाथ पीडियोफ से नॉट्स बनाओ ठीक है पीडियोफ से नॉट्स बनाओ ज्यादा अच्छा रहेगा यूँकि एक सुन भी रहे हो और एक लिख भी रहे हो तो दौनों चीज़ों के अंदर डबल फाइदा मिलेगा देखो मैं आपको एक बताओं पढ़ने से लिखना अच्छा है लिखने से सुनना अच्छा है और सुनने से देखना अच्छा है अगर मैं आप खुद पड़ोगी क् Today पढ़ने से उतना याद नहीं होता जितना लिखने से याद होता है और यह अभी आपको मैं साथ ले जाकर काली बंगा के अंदर खड़ा कर दो और क्यों देखो यह यहां पर हल्ब से खेट जोता वाए यह देखो यहां पर आपको यह खोपड़ी मिली बच्ची कि इसके यह भी याद रखना ये भी आप लोगों को पूछा जा रहा है नोगों से पूछा जा रहा है तो ध्यान रखना काली बंगा से हमको एक हलका खिलोना भी रहा यह भी यादा रखना है हलकी खिलोने के साथ साथ हम लोग बात करें तो ये काली बंगा सबीता नश्ट कैसे हुई है तो यहां हमको काली बंगा से एक आपदा की जानकरी हो रही है और काली बंगा से काली बंगा से हम लोगों को किसकी जानकरी प्राप्थ हो रही है भुकंप की जानकरी प्राप्त हो रही है सर सिस्मोग्राफी लेकर कोई वहाँ पे ना पड़ा है किया कितनी रेटर का भुकंप आया है तो फिर पता कैसे चल रहा है वहाँ पर भुकंप आया है तो इस भुकंप की जानकरी के बारे में हम लोग बात करें तो मतलो ठेकेदार ने कोई मिलावटी माल डाला है है ना ठेकेदार के अंदर कोई मिलावटी माल डाला ऐसा है क्या ना ठेकेदार ने मिलावटी माल बहुत बढ़िया डाला है घर बहुत आच्छा बना है क्योंकि ठेक वाला सिस्टम निता अपने घर खुद बनाते थे लेकिन भुकंप उया है तो भुकंप आने पर हम लोगों को सभी घरों के अंदर क्या डरारे मिल रही है और जब उन गरों के दरारों को देखा तो पता लगा गयार यहाँ पर क्या हो रहा है जरूर कोई प्राकर दिखा आब आए और कौन सी आबदा आकर मकान के अंदर दरार डाल सकती है तो भुकम पिये अब प्यावो मकाम देखे हम लोगों ने तो मकान एक मंजिल के नहीं थे यहां मकान कैसे मिल रहा है यहां पर हमको मकान दो मंजिला मकान मिले कैसे थे मकाम दो मंजिला थे लेकिन हमको तो यहां पर मकानों के केवल और केवल दिवारे मिली चट नहीं मिली है चट लकड़ी की बनी थी च्छत लकड़ी से निर्मित थी निर्मित थी तो चट के आउशे शमलोगों को प्राप्ता नहीं हो रहे हैं सर फिर नौट्स बनाए तो अनीता अनीत्म आप अभी क्यों बना रही हो सासात में आप बात में बना लो और प्रणाई मिध्यान के दिएरा आप सुने और सुने के साथ साथ में क्या करते जाओ, लिखती जाओ, सुनना और लिखना दौना काम भी क्या होगा, साथ साथ में होगा, तो और इससे बढ़िया क्या होगा, दो मजी लमा काम थे, लकड़ी छत बनीती, छत की जानकर हम लोगों को प्राप्ता नहीं हो रही है, तो और का काली बंगा से हम लोगों को और क्या-क्या मिल रहा है तो काली बंगा से हम लोगों को सल्य चिकिसा की जानकारी मिल रही है। उप्रेशन के अंदर चीरफार होती, किसी भी चीज को काट कर असको निकाला जाता है। वो बच्चा सई हुआ यहां खतम हो गया यह जानकर यह मिल बचा गली मिली और खुपड़ी इंदर क्या कूं किया गया घ्लिके ஞाता उप भिपली में अ настकी को हू रही है अरु चैनले इतना काफी कि लेप से क्या किया गयता भरा गयता यह हम लोगों को जानकर यहां से प्राप्तम हो रही है तो काली बंगा से हम लोगों को मिल रहा है एक तांबे का बैल और यहां से हम लोगों को तांबे की बैल की आकरती मिल रही है तांबे की बैल की आकरती भी हम लोगों को यहां से प् लिए और मोहूर पर मोर पर पक्षी कौन सा पक्षी संभाव तह वो बगुला पक्षी था और बगुला पक्षी पंखों को पैलाने बैठा बैठा इस प्रकार के हम लोगों को मोर पर बुगला पक्षी, पंक फैलाए बैठा ये हम लोगों को यहां पन क्या हो रहा है एक चित्र और मिल रहा है इस चित्र को भी हम लोगों को यादर रखना है अच्छा, आपको यहां से अगनी की उपाशना की जानकरी प्राप्थ हो रही है तो काली बंगा के अंदर अगनी की उपाशना हो रही है, अगनी की पूजा हो रही है, इसका उधरन क्या है, तो हम लोगों को यहां से साथ यग्यवेद्या प्राप्त हो रही है. क्या मिल रहा है साथ यग्य वेदियां यह यग्य वेदियां को क्या का जाएगा इनको का जाएगा हवन कुंड तो हम लोगों को यहां से साथ हवन कुंड भी मिल रहे हैं साथ हवन कुंड की भी हम लोगों को यहां से जानकारी प्राप्त हो रही है अच्छा जब पूजा पार्ट की बारें भात करी रहे हो तो सर ये भी बता दो कि यहाँ पर बली पर्था होती ठीक नहीं होती थी बली पर्था का प्रचलन था या नहीं था तो बली पर्था का प्रचलन था और बली प्रथा का प्रचलन था कैसे मालने कि यहाँ पर बली दी जाती थी तो एक मोर मिल रही है और उस मोर की उपर एक आगे आदमी चल रहा है और उस आदमी के पीछे पीछे एक और जानवर चल रहा है और उस जानवर के चेरे के उपर फड़ा भैसा दिख रहा है तो हम लोग कहेंगे यहाँ पर कौन सी प्रथा प्रचलन में थी तो बली प्रथा का प्रचलन था काली बंगा के अंदर बली प्रथा का प्रचलन था बली प्रथा यहाँ पर थी और बली प्रथा थी, तो कैसे पता चल रहा है? तो पता चल रहा है, एक आदमी मुहर पर एक आदमी पशु को आगे लेकर लेकर जा रहा है इसका चित्रांकन हुआवा है, इसका चित्रांकन मिलता है, एक आदमी आगे आगे जा रहा है, और उस आदमी के पीछे पीछे क्या कर रहा है? एक कोई जानवर और चल रहा है, तो उस आदमी उस जानवर को कहां लेकर जाएगा? भुकम से हुई ती हर्सी थोड़े पीछे चल रहे, भुकम पीछे रह गया, अब आगे बढ़ गये, ठीके, तो मोँ पर एक आदमी, आदमी पर अपने पीछे पज़े क्या कर रहा है, किसी जानवर को लेकर जा रहा है, ये भी हम लोगों को जानकरी काली बंगा से प्राप्त पशु कौन सा था, तो सबसे प्रिय पशु की बात करें, तो इनका फैवरेट जो पशु है, वो उट नहीं है, वो कौन सा है, वो एक कुट्टा है, सर कैसे मान लोगे कुट्टा इनका फैवरेट पशु था, तो इनसान को जब दफना या गया है, तो इनसान को दफनाने के साथ साथ में क्या किया गया है कुट्टे को भी साथ में दफना गया है है ना कुट्टे भी कुख भी किया गया मानों के साथ में दफना दिया गया अब यहां के दो बात होगी दो बाते कैसे हो गई सर आदमी के साथ इसाथ कुट्टा मर गया क्या यह तो कोई जानकर नहीं मि तो Not लगा कर लिख रहे हैं यहां पर कर दिया ना इतना दिमाग लगाने के अशक्ता नहीं है अब कुट्टा पहले मरा आद भी पहले मरा तो तुमको एक्जाम के अंदर ये नहीं पूछा जाएगा ये एक्जाम के अंदर जूर पूछा जाएगा कि इंसान के साथ किस जानवर को दफना है जा रहा है तो निसंद तो लिखी जानकरी को पढ़ने पारे तो मैंने क्लांस की इस्टार्टिंग अंदर बताया था यह आपको प्रोटो हिस्टोरिकल एज का भाग होगा जिसको हम बुलते हैं यह आध एथ हैस्ट का हिसा रहेगा क्यों है क्यों क्यों क्यूंकि लीपी मिली तो है किस प्रकार की लिपी हम लोगों को यहां से मिल रही है तो लिपी मिल रही हम लोगों को सर्पाकार कैसे लिपी मिल रही है सर्पाकार इस सर्पाकार को हम क्या कहा सकते है इसको हम कहा सकते है गुम मुत्राकार क्या कहा सकते है गुम मुत्राकार और इसकी बारे पता लगने वाला व्यक्डित था उसका नाम था वैस्तो फैदन, इस इसको का जाता है कैसे, एक लाइन ऐसे गई दूसरी लाइन कैसे है है, फिर इदर आए फिर तीसा लाइन वापस इदर गई, चौती लाइन वापस ऐसे ऐसे करके इनके द्वारा क्या किया जा रहा है लिखा जा रहा है यानि सीधे से उल्टा और वापस उल्टे से ये लाइन शुरू कर रहे है इतने आल सिते कौन इस हाथ को उठा कर वापस लाए बोला यही खत्म हो यही से सुरू कर दो ये खत्म हो, यहां से शुरू कर दो, ये खत्म हो, यहां से शुरू कर दो, ठीके, सर गो मुत्राकार का मतलब क्या होगा, अन्तिमा, आपने कभी देखा होगा कि गाय जब चलती है, और चलती है गाय जब मुत्र का विसर्जन करती है, तो ठीक इसी प्रकार की क्या करती है, ल तो प्रिंट निकल वाना तो तुम्हारे हाथ में अगर एक एक डलवा देते हैं और तो तुम एक साथ निकल वाना जर। थोड़ी कि एक निकला तुम जाओ एक डलवाने लिए उसको यह तो अपने हाथ की बात है कर नहीं है यह यार यह भी कैसा कुश्ष्ण हुआ कि सर तुम्हारी इच्छा है एक साथ निकलवाओ किस तो में निकलवाओ पूरे जितरे बी सब्जेक्ट हैं उनके एक साथ निकलवाओ तो सुनो तो कैसे हो गी यह लीपी होगे शर्पाकार घूमुत्राकार यह इसको हम कहेंगी वैस्तो फैदर लीपी शर्शारी पटमाश चल रही है क्या नई नोड़ाष चल रही है मन्डे से अपने वापस जोत पूर से स्टार कर देंगे ठीके अभी अभी एक यही है तो यही से क्लास चल रही है ठीके सर लेक्चर टच करते हैं तो पूज हो जाता है छेड़खा नहीं करी क्यों रहे फॉन को सामने रख दो चुपचा पढ़ा रहेगा है ना अब ये भी मैं समझा तुमको कैसे पढ़ना है कैसे नहीं पढ़ा है फॉन को सामने रख दो अब इसको टच करोगा यूट्व नहीं इसे पढ़ने में अभी सफलता नहीं मिली है सफलता नहीं मिली है इसको अभी हम पढ़ा नहीं पाएं ठीके पढ़ने में हमको कोई सफलता यहां पर प्राप्ता नहीं हुई है तो एक हमको याद रखना होगा यहां पर हमको अंतिम संसकार की तीन वीदिया मिली है और काली संसकार की विद्य कौन चीती काली बंगा के अंदर अंतिम संसकार किस प्रकार से किया जाता था तो अंतिम संसकार किया जा रहा है तीन विद्यों द्वारा तीन विद्यों द्वारा होता था तीन विद्यों द्वारा होता था तीन विद्यों कौन अंशिक सवाधान और अंशिक सवाधान के बाद तीस नमबर पे आता है पूर्ण सवाधान फिर कौन सा आएगा फिर आजाएगा पूर्ण सवाधान पूर्ण सवाधान तो यह कलत सवाधान क्या होता है अंशिक सवाधान क्या होता है और पूर्ण सवाधान क्या होता है सबस शरीर को मरता व्यक्टि के शरीर को सरीर को आवशक्ता की वस्तों के साथ में जो जरूत की चीज़े थी उसके गर में रोज काम में लेता था वो आवशक्ताओं की वस्तों के साथ वस्तों के साथ उसको क्या कर दिया जाता था दफन कर दिया जाता था दफन कर दिया जाता था ठीक है मर गया कोई मरने के बाद उसके जो जो राद दिन काम में लेता था सोने चांदी के आभूशन नहीं सोने चांदी के आभूशन भी हम लोगों को मिलेंगे लेकिन वो काम मिलेंगे किस जगा पर मिलेंगे अहड के अंदर यहां केवल और केवल क्या हो रही है यहां पर केवल और केवल जो आवशक्ता की वस्त्वे थी और आवशक्ता की वस्त्वों को साथ में दफनाया जा रहा है फिर आंशिक शवादान के अंदर अव्यक्ति का मृत्व हो गया और वेप्ति की मृत्यू के बाद उसके शरीर को जंगल के अंदर ले जाके छोड़ दिया रख दिया अब जो जंगली जानवर आ रहे हैं वो जंगली जानवर कोई कह रहा है भई मैं तो आज ब्रेक्फास्ट करूंगा इसके शरीर से कर ले जiónगली जानवर आकर उसके शरीर को खाना होता था वो खापी के उसको खतम कर देते भी इंद पीछापी पीछे अब फिर कई विद्वान दिमाग लगाएंगे सर वो जानवर उसके सरीर को एक जगाई थोड़ी खाएंगे कोई उसका हाथ पकड़ कर कहीं लेकर चला गया कोई टांग काट के कहीं लेकर गया तो यह खटा कर लेंगे घरवाले माँ पर डिये ने टेस्ट कर वा लेते तो जो अस्तिया मिल गई है वो अस्तिया मिलने के बाद में लाकर उनको एक पोटली के अंदर पैक कर लिया और पैक करके लाकर उसको क्या कर देंगे खड़ा खुद के जमिनी के अंदर डाल देंगे तो आंसिक सवधान के अंदर क्या होता था इसके अंदर शव जंगल के अंदर रख दिया जाता था मरत व्यक्ति की लास को क्या कर दिया जाता था देखो इसको समझो यहाँ पर जो शव था उस शव को जंगल में रख दिया जाता था जंगल में रख दिया जाता था फिर जो जंगली जानवर थे उन जंगली जानवरों के खाने के बाद जंगली जानवर शव को शव को जंगली जानवर जंगली जानवर खाकर पीछे जो अवशेश शोड़ते थे पीछे जो अवशेश रह जाते थे रह जाते थे उन्हें क्या कर दिया जाता था उन्हें फिर दफनाया जाता था उन्हें दफनाया जाता था ठीक है ये काम हो गया और तीसरा जो काम होगा वो होगा कलस सवाधान अब कलस सवाधान के अंदर क्या किया गया अब कलस सवाधान के अंदर रेक्टी की बोड़ी को ले जाकर आग के हवाले कर दिया आग के अंदर जलकर पूरी की पूरी राक होई अब जलने के बाद अब अस्तियां बची तो उन अस्तियों को लाए एक कलस के अंदर पैक किया उस कलस को अब क्या करेंगे सर गले में डालकर हरिद्वार लेकी जाएंगे ना उस समय हरिद्वार वाला सिस्टम नहीं होता था तो वो जो कलस था उस कलस को अब क्या किया जाएगा खड़ा खुद के जमीन के अंदर डाल दिया जाएगा यानि इसमें उस शव का क्या किया जाएगा उस लास का क्या किया जाएगा तो यहाँ पर उस लास का अगनी शंसकार किया जाएगा तो शव को अगनी में जला कर अगनी में जला कर नस्ट किया जाता था उससे बचीवी अस्तियों को क्या करते हैं? तो उससे बचीवी अस्तियों को कलश में डाल कर कलश में डाल कर डाल कर दफनाया जाता था दफनाया जाता था ये हो जाएगा कलस सवाधन कलस के अंदर हड्या डाली और कलस के अंदर हड्या डाल कर उसको क्या कर दिया अब जमीन के अंदर डाल कर रख दिया सर मैथमेटिक कौन से सर पढ़ाएंगे रूप जाब भै गणित वड़ा सर रही नाम बताओं देने क्यों लेत हुए ती है ना जैंद में आ गया भैडोल बजाओ रहे ये जिमेश आ गया स्वागत कर दो इसका है ना अभी वेड़ मंगा ये बिटा बस दो मिन्टिन पजार कर है ना ओर्डर दियावा आ रहा डी जी विजे सब आ रहे है तो पूर सवादान आंसिक सवादान औ और कलास सवादान ये भी जानकरी मिल रहे हम लोगों को काली बंगा से अब प्रश्ण बंता है और प्रश्ण क्या बंता है ये काली बंगा नगरी सब्वेता थी या ग्रामेंड सब्वेता थी ये बता दो तो प्यारों हम लोग बात करें काली बंगा के बारे में तो जो सि की बार हम लोग बात करें तो प्यारों हम लोगों को जानकरे मिल रही है कि यह काली बंगा मात्र सतात्मक है यह सब्विता कैसे और बने न traumashakar giandhan card, और जandhan card के अंदर पापा परिवार के मुख्या नहीं है, जandhan card के अंदर परिवार के मुख्या किसको बनाया गया है? मा को, मात्र-सतात्मक्ता की और अग्र-सर है हमारी सरकार, अब परिवारों को राशन कार्ड की पर देखो परिवार की महिला मुख्या बनी पहले पिता जी का नाम उपर आता था अब माता जी का नाम उपर है माता जी के नाम से राशन कार्ड बन रहे हैं तो लड़कियों हो गया नहीं हो गया तुम्हारे फाइदा तुम जाते ससुरा कुकु मिल गया अच्छा और काली बंगा के अंदर जो परिवार है वो परिवार कैसा है न्यूक्लियर फैमेली है या जोट फैमेली एकल परिवार है तो प्यारों यहां जब हम बात करेंगे देखेंगे तो हमने का कि जो लोग अपने घरों की सड़कें घरों के दरवाजे भाई बाबीन चाचीन पता नहीं कौन-कौन वो पुरा परिवार बड़ा परिवार तो यह लोग कहेंगे ना डॉन डिस्टप में कोई किसी प्रकार का को डिस्टप मेंस अपने को नहीं चाहिए तो मुझे अकेले रहना है एकां बाहर वाला रोड वाला रहती जा रहा पर परिवबर के अंदर जहांखकर न देखे तो सडके अदर खूल दी मैंट गेटर की तरफ इनों ने सडके तक नीख लिए तो परिवार कैसा है परिवार यहाँ पर एक ल, परिवार एक जान करे को आप बहुत हैरानी करने वाली मिल यहां पर हम लोगों को घरों पर और एक करते हैं और सामुविक भोज का अलजिन करने इसलिए काली बंगा से हम लोगों को तंदूर की जानकरी मिल रही है यह यादा रखना काली बंगा से काली बंगा से तंदूरी चूले की जानकरी भी हम लोगों को यहां से मिल रही है यह भी यादा रखना है यह भी हम लोगों को देखना होगा इसके बारे में हम लोगों को बात करना होगा अच्छा एक प्रशन और और एक प्रशन आ रहा है काली बंगा को सिंदु सब्वेता की जो तीसरी र बान आया क्योंकि टाइम हो रहा है और एक last प्रशन रहेगा आज का अंति मु क्या है काली बंगा को बंगा को सिंदव सभ्यत्य की सभ्यत्य की तीसरी राजधनी तीसरी राजधानी पहली राजधानी हडपा दूसरी राजधानी मोहन जोद्रो और तीसरी राजधानी के बारे में बात करें तो तीसरी राजधानी मिलती है काली बंगा वैरी गुर सोनो कुमार और सेन बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, तो कौन करें, डॉक्टर दस्रत सर्मा करें, और डॉक्टर दस्रत सर्मा ने का यह तो क्या है, यह तो टीसरी राजदानी, क्यों भई डॉक्टर दस्रत सर्मा को ऐसा राजदानी की रुप में क्या दिखिया, तो राजदानी की रुप में दिखा है, पार्ट में डिवाइड थे एक शहर की तरफ और एक दुर्ग की तरफ शहर नीचा था और दुर्ग जो था वह कहा था वो उपर की तरफ बनाता तो यहाँ पर भी किला और किले के अंदर कौन रहेगा राजा रहेगा और राजा रहेगा तो राजा वहाँ से शार्षन करेगा और जहां से राजा शार्षन करेगा वही क्या होगी राजदा नहीं होगी अब बताओ काली बंगा के अंदर मजा आया इतना भरोसा किया हम लोगों के उपर और एक बार आपको कहा और आप सारे के सारे इस क्लास के अंदर उपस्तित हुए जो नाम यूट्यूब पे देखते थे वो सारे के सारे नाम आज जा हम क्लास के अंदर देख रहे हैं गणो स्वाद आयो बस एड़ स्वाद ले लिना लेकर चलते हो हाँ यह वाया यह यह वाया जैसे मैं आपको स्टाइटिंग बताओं हम काली बंगा की बात करें तो काली बंगा खोज वोज हुई वो तो पढ़ी लिए हमने पहले अमना नंद घोश जी पहले लपी टेस से टोरी आ गए फिर अमना नंद घोश आगया फिर करने के लिए बीवी लाल और भी खी था पर आ गये उसके बाद फिर वनने काँघर बनाना है घर किसे बनाएंगेает की एंट से बनाएंगे घर बनाने की लिए पैसे की ज़ूर दुन होगी पैसे ku purity बनाए था लेकिन कुछ वाद घर कैसे बने हमने डबल इस्टूरी का घर बना दिया चत नहीं थी दिवारे थी घर का दर्वाजा साड के अंदर खुल रहा था यह तो ओगी घर की बात फिर लास्ट के अंदर घर घिरा कैसे भुकम पा गया घर के अंदर हमको दरारे मिल रहे हैं एक कहानी टाइप कहा आपको आदत पढ़ जाए आपको हमारी हमें आपकी मुझे आपको पढ़ने के आदत पढ़े आपको मुसे पढ़ने के आदत पढ़े ठीके हाँ तो अब दीजी अनुमती सर ऐसे की त्यारी हो जाएगी न हाँ बिटा जीके का जो रास्तान जीके का जो पार्ट है वो तो स मैं हिंजे भारध निवाद राधे राधे प्यारों राधे राधे